देश के 12 करोड से जादा छोटे किसान परिवारों को 30-40 करोड स्रमिकों को मेरे बज्जुर भाई बहनों को और 3 करोड से जादा मद्दमबर के परिवारों को जीधा लाब मिलना तैया है आप आप शांती रखिए अम्मादान छोटा पर गया है आप जहां है वही खड़े रहिए मैं आपके प्यार के लिए आपके उस्ता रुमंग के लिए मैं रदाई से आपका बहुत आभारी हूँ बारात माता के बारात माता के ये द्रस्ट देखने के बाद मुझे समझ आ रहा है कि दीजी हिंसा पर क्यों उतर आई है ये आपका प्यार है जिसके डर के सारा लोग तंत्र का बचाओ के नाटक करने वाले लोग निर्दोस लोगों के हच्चा करने पर तुले हुए है मैं बता रहा था जैसा कि कर मैंने कहा कि ये बजेट तो एक शुरुवाद भर है कि चुनाव के बाद जब पुर्ण बजेट आएगा सब किसानों कामगारों युवाओं के भविश्ट की तस्वीर और स्पस्ट हो जाएगी साथियों अप्ठाकुर नगर के पस्टिम मंगाल के देजभर के जिन भी किसानों के पाँच-पाँच एकर तक भूमी है उनको हर वर्ष केंदर की सरकार छे हजार रुपिये तक की सहायता सीथे बैंक खाते में जमा करेगी ना कोई सिंडिकेट टैस्ट अब कोई सिंडिकेट टैस्ट को गुचने नहीं दिया जाएगा ना कोई बिच्छा लिया ना कोई अर्चन सीथे बैंक खाते में पैसा जमा होगा अब आपको समझ आने लगा होगा कि मोधी बैंकों में खाते खुलवाने पर इतना जोर क्यों देया आज यहां पसिब मगार में ही तीन करोर से अधिक जंदर खाते खुलवाए गए गए जात्यों यह जो राची किसानों को मिलने वाली हैं किसान में तीन किस्तों में दो-दो हजार रुपिया में आपके खाते में जमा होने वाली हैं दो हजार रुपिय की पहली किस्ता बहुती जल्द मिलना आपके खाते में जमा होना शुरू हो जाएगी छोटे किसान को अब अपनी खोटी खोटी जर्रतों जैसे भीज, खात, दवना जैसे किटों के लिए इससे बहुत बड़ी मदद मिलने वाली हैं जिससे किसान अपनी आएको और बढ़ाने में सक्षम हो पाएगा। साथियों हमारे देश में कई बार किसानों के सास पर्ज माफी की राजनी की तरके किसानों की आँख में जुल जोंकने के दिर्लज प्रयास हुए हैं किसानों के बोलत्मन का स्वार्थी दलों ने कई बार लाग उठाया हैं बस बार वर्षों में चुनाओ को दुटती एक मार कर्ज माफी करके ये स्वार्थी दल किसानों का कुछ बला नहीं कर रहे थे चंद किसानों को इसका लाम मिलता था और खाशकर फोटे किसान आजादी के अपताज इंतगार करते रहे जाते थे जिन किसानों को कर्ज माफी का लाम मिलता भी था वो भी कुछ वर्षों के बार फिर कर्ज़दार ही बन जाते थे आपने देखा होगा कि अभी कुछ राज्जों में करज माफी के नाम पर किसानों से वोट मागे गए परिणाम क्या हुआ ऐसे किसानों की करज माफी हो रही है जिसने कभी करज लिया ही नहीं जिसने करद लिया उसकी डाइलाग रुपिय की माफि का वाइदा किया था और माफि हुई तेरों रुपिय की ये कहानी मज़्द पुदेश की है वही राजस्तान में तो सरकार ने हाठी खड़े कर दिये बहां तो अभी ये बहाना बनाए जा रहा है कि हमें तो पता ही नहीं था कि किसानों का करद माफ परने से इतना वहाँ बोज पड़ेगा परना चक्वे जो किसान परजन नहीं दे पा रहे हैं उनके पीछे पुलिस लगा दी गई है ये है कॉंग्रेट की किसान और क्रिफिडिटी जिसको यहां की पीएम का समर्थन मिल रहा है साथियों हमें सरकारों को उनकी नियत नीती और निस्टा में पस्त अंसर करना पड़ेगा ये जो पीएम किसान सम्मान योजना पीएम किसान योजना बनाई गई है इसमें 75,000 करोड रुपिये के फर्च का अनुमान है मेरी आप पे बिंती है कि अब मैदान में जगा नहीं है अपने ही लोगों को परेशानी हो रही है आप ऐसा मत कीजिए आप ऐसा मत कीजिए आपका प्यार मेरे सर अखों पर लेकिन ये आपका उच्छा ये उमांग आज ये जगा कम पड़ गई ये मैदान छोटा पड़ गया और इसके कारण आपको अस्विदा हो रही है आज मेरे लिए सफागे है कि मुझे मत्वा महासं के इस विशेश समाहरों में आने का आउसर मिले आपने जो आसिरवाद और प्यार दिया है इसको मैं हमेशा हमेशा एक इस्वर के पुसाद के रुप में लूगा लेकिन मैं एक छोटी बात बता करके मुझे आगे के कारकम के लिए जाना है और इसलिए मेरी बात को इसाँ पर आपको मैं भी स्वाद दिलाना चाहता हूँ हिंदुस्तान आजाद होने के बात उस समय देश के टुकड़े करकर के देश को आजाद किया गया और देश के टुकड़े किये तब जो लोग यहां से उनको लगा कि चलो भाई जिन्दगी वहां भी गुजारा कर लेंगे लेकिन साम प्रदाई दुर्भावना से वहां पर लोगों पर जुल्म हुए अत्याचार हुए और परणाम खुरूप लोगों को यहां वहां अपने अपने उन देशों को ठोड़ करके आना पड़ा किसी को अफगानिस्तान से आना पड़ा किसी को पाकिस्तान से आना पड़ा किसी को बंगलादेश से आना पड़ा कभी हिंदुों को आना पड़ा, कभी जिखों को आना पड़ा, कभी जैनों को आना पड़ा, कभी पार्जियों को आना पड़ा, समाथ के ऐसे लोगों को हिंदुस्तान के जिवाय कोई जगा नहीं है, ऐसे लोगों को हिंदुस्तान मेरहने का जिकार मिलना चाहिए कि नहीं मि कुछ नागरिकता कानून लाएं हैं मैं कियां के पार्टी को कहता हूं कि आज नागरिकता के कानून का सबर सम्किजिए वार्मेंच पारी भुले दिए ये मेरे भाइयो द्धनों को उनका धिकार मिलना चाहिए बहुत के तुक्डे हुए इनकी जिन्गी अपने समय तबा़ क की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद की भारत माता की भारत मैं बहुत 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 बहुत